Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कार्डिगन में इनर पॉकेट लगाना, जो सबसे आसान तरीके से मैं बताऊँगी। इसके लिए आप कार्डिगन के दोनों पल्ले सीधे आपको बना लेने हैं और इसमें कुछ भी नहीं करना है। बस आप कार्डिगन का बॉर्डर बनाने के बाद फाइव इंच, ये दूरी फाइव इंच के बाद आप ये बॉर्डर, जो भी बॉर्डर हो, एक सीधा, मेरा ये डिज़ाइन वाले बॉर्डर हैं, मैं ये बॉर्डर डाल रही हूँ। तो देखिए ये बॉर्डर के बाद फाइव इंच, फाइव इंच के दूरी के बाद आप ये बॉर्डर स्टार्ट कर दीजिए और पूरा प्लेन पल्ला बना लीजिए। बहुत आसान है और आपको इसमें पीछे से लगाना है तो वही मैं बताऊंगी। इनर पैकेट आप इधर पीछे साइड से लगता है, तो इसके लिए आप ये, अगर आप दस नंबर की सिलाई से बना रहे हैं तो चालीस फंदे डालिए। मैं ये आठ नंबर से, मेरे ऊन थोड़े मोटे हैं तो मैंने थर्टी फंदे डाले हैं। थर्टी फंदे डाल के आपको ये फोर इंच, ये दूरी प्लेन फोर इंच बनाना है। फोर इंच, ये देखिए मैंने फोर इंच बना रखे हैं, ये एक उल्टा एक सीधा, जो सिंपल बुनाई होती है बिल्कुल वही आपको ये फोर इंच बनाना है। फोर इंच के बाद यहाँ से सीधे साइड में, इस साइड तो यहाँ सिलाई में जाएगी, तो आपको कटिंग देखिए इधर करना है। इस पल्ले के लिए इधर से कटिंग करनी है, लेकिन अगर हम दूसरे साइड वाले पल्ले पे जाएं तो जिस साइड से ये, ये देखिए जिस साइड से ये बटन पट्टी है उस साइड से कटिंग दोनों पार्ट में करने हैं। जैसे यहाँ भी, यहाँ से अगर मैं ये बॉर्डर के बाद कम से कम दो इंच के बाद ये पॉकेट जुड़ेंगे और हमें चार इंच प्लेन बनाना है और यहाँ से कटिंग करना है बटन पट्टी की साइड की ओर से, इस तरह से। तो जो कि मैं ये सीधा, एक सीधा, एक सिलाई सीधी, एक सिलाई उल्टा बना के चार इंच कंप्लीट कर चुकी हूँ। यहाँ देखिए इस तरह से यहाँ से जुड़ेंगे और यहाँ से कटिंग करते हुए मैं कटिंग करने का सिंपल तरीका है, यहाँ से सीधे साइड में दो को एक करूंगी, उल्टे साइड से कुछ नहीं करना है। आइए मैं बताती हूँ। ये पैकेट राइट साइड के हैं, इधर के लेफ्ट साइड के मैंने सिल रखे हैं, तो ये राइट साइड के तो कटिंग यहाँ से स्टार्ट होगी और इधर की ओर बढ़ेंगे। तो इस, इस पॉकेट में आपको उल्टे साइड से घटाना है। सीधे साइड से मैं लेफ्ट वाले पल्ले में घटाऊंगी, आपको ये खुद ही समझ में आ जाएगा। इस तरह से रखने से बटन पट्टी की ओर कटिंग करना है। तो ये देखिए मैं उल्टे साइड से आ गई हूँ। यहाँ सिर्फ दो को एक इस तरह से करना है और दो को एक इस तरह से करके और ये प्लेन बुनाई इस तरह से प्लेन बुनाई करते हुए आगे जाना है और सीधे साइड से नहीं घटाना, ये राइट साइड के पॉकेट है इसलिए, और लेफ़्ट साइड में आपको सीधे साइड से करनी है। सिर्फ़ ये ध्यान रखना है कि ये कटिंग करते हुए बटन पट्टी की ओर जानी है, यहाँ है। तो आइए हम इसी तरह सीधे साइड में दो को एक करके कंप्लीट, सॉरी ये उल्टे साइड में करते हुए फिर प्लेन सीधी उल्टी यही बुनाई करते हुए आगे, और ये प्रत्येक सराई उल्टे साइड में करनी है मुझे। इसी तरह आप आगे बढ़ते चलिए। ये देखिए मैं सीधा बनाते हुए यहाँ लास्ट में नहीं कर रही हूँ, प्लेन बनाऊँगी और उल्टे साइड स्टार्ट करते हुए देखिए यहाँ को, यहाँ फिर दो फंदों को एक कर, इस तरह से दो फंदों को एक कर, फिर इस रो को भी प्लेन बनाते हुए इसी तरह इसको प्लेन पर्ल वाइज बना के हम कंप्लीट करेंगे। और ये तब तक करेंगे, ये लेंथ चार इंच है और हमें कटिंग करते हुए भी चार इंच जाना है क्योंकि हमारी पॉकेट के आठ इंच की लंबाई होनी चाहिए। तो आप पूरे तब तक कटिंग करते जाइए जब तक फोर इंच और कंप्लीट ना हो जाए। इसी तरह उल्टे साइड से। ये देखिए मेरी पॉकेट पूरी कंप्लीट हो गई है। पॉकेट की ये जो है दूरी, ये। ये देखिए चार है, लगभग चार से थोड़ा सा ऊपर है। आप चार साढ़े चार कुछ भी रख सकते हैं। और कटिंग के बाद भी चार तक ही, ये देखिए कटिंग के बाद भी आप चार तक रख सकते हैं, यानी पूरी लेंथ आपको आठ तक में कंप्लीट करनी है पॉकेट की। ये देखिए पूरी आठ तक में आपको कंप्लीट करनी है। और अब जब आठ इंच कंप्लीट हो जाए, या आप अपना थोड़ा सा sweater के अनुसार भी कम ज़्यादा कर सकते हैं, तो उसके बाद मैं, मुझे इसे बाइंडिंग करनी बस। बाइंडिंग का तो वही तरीका जैसे आप करते हैं, पर अगर आप नए बंद करने वाले हैं तो एक बार देखिए, एक फंदे बनाया, दूसरे को इस तरह से, फिर पीछे वाले से आगे वाले की तरफ ऐसे निकालना है, पीछे वाले को आगे वाले इसके ऊपर से इस तरह से निकालना है और ये बंद होते चले जाएँगे। इसी तरह हमें पूरे बंद कर देना है। ये देखिए, और बंद करने के बाद मैं आपको सिल, सिलाई का दिखाती हूँ। ये देखिए इसी तरह आप बंद करते हुए ये पॉकेट मेरा कंप्लीट हो चुका। ये देखिए मैंने बंद कर दिया।
और ये सीधा या उल्टा साइड से लगाना आपकी पसंद है, आप चाहे तो इस तरह से भी कर सकते हैं, लेकिन इस तरह से कीजिएगा तो ये कटिंग अपने हिसाब से इधर से करना होगा। मैंने उल्टे साइड से किया, मेरे पॉकेट इस तरह सेट होंगे। और मैं बॉर्डर के बाद एक इंच लगभग छोड़ के ये पॉकेट बना रही हूँ। और ये जो ये जो बॉर्डर डाला था साइड से, ये जो चार इंच लग, चार इंच यहाँ प्लेन बनाया, मैं इसी के सीधे से यहाँ पॉकेट सिलाई करूँगी। और ये पूरा बॉर्डर बॉर्डर से एक गांठ ऊपर और इधर एक गांठ भी ऊपर, ताकि ये इस तरह से बंद रहे। अब आप देखिए, यहाँ से यहाँ तक की सिलाई करनी है और फिर यहाँ सीधे लाना है और यहाँ से इस तरह से पूरी। मैं, आप चाहें तो धागे से इस तरह से, ये देखिए, जहाँ से ये बॉर्डर स्टार्ट हुआ, बॉर्डर यहाँ है तो मैं इसे एक गांठ ऊपर यहाँ। मैं दूसरे कलर से सिलाई ताकि आपको ये मेरा बॉर्डर है, मैं इसके ऊपर से यहाँ, आप जिस तरह से इस, जैसे sweater सिलते हैं, ये मेरा रफ है तो मैं बता रही हूँ सिर्फ आपको इस तरह से। यहाँ से जिस तरह sweater सिलाई करते हैं, बिल्कुल ये सिलाई इस तरह से हो जाएगी, लेकिन मैं ऐसे ही बताने के लिए आपको कर रही हूँ अभी। यहाँ से फिर और नीचे भी, नीचे भी ध्यान रखिए कि सीधी हो, बिल्कुल सीधा करने के लिए मैंने ऐसे किया है। आप यहाँ तक लाइए, फिर यहाँ से पूरी और ऊपर तक, ऊपर का ये देखिए यहाँ तक की सिलाई, sweater की सिलाई जैसे, और यहाँ भी जहाँ बॉर्डर खत्म होता है उससे थोड़ा सा ऊपर तक सिलना है ताकि ये बॉर्डर उठा हुआ ना रहे पॉकेट। और जो बैक पीछे का जो पल्ला होगा, बैक पार्ट जो होगा, वो यहाँ से जुड़ते हुए यहाँ तक जुड़ जाएँगे और ये पोर्शन उस बैक, बैक वाले पल्ले से जुड़ जाएगा और हमारा पॉकेट कंप्लीट हो गया। और आपको ये वाली नीचे वाली सिलाई मैं बताती हूँ। नीचे वाली जिस तरह से ये देखिए, ये इसे लूँगी मैं और ये ऊपर वाले से, ये पीछे की तरफ नहीं थे ताकि दिखे नहीं, इस पॉकेट के पार्ट को और ऊपर वाले sweater के गांठ के पार्ट को इस तरह से मुझे सिलना है। और ये तो sweater की सिलाई होगी, जैसे दोनों को पकड़ के सिलना है।
ये देखिए, जो मैंने पक्की सिलाई करके रखी है ये पॉकेट की, बिल्कुल नहीं पता चल रहा है। और ये खुला हुआ जो पोर्शन है, ये पीछे इसका बैक पार्ट आएगा, ये उसके साथ ऐड हो जाएगा। और ये हमारा पूरा सही से पॉकेट तैयार हो गया। अब ये देखिए, आगे से भी कहीं भी आपको सिलाई, ये हमारा पॉकेट है, ये बॉर्डर का पोर्शन है और इस तरह से हाथ डालने वाला है। कहीं भी नहीं हमारी सिलाई पता चल रही है, इसलिए बहुत ही सुंदर, बहुत प्यारा सा पॉकेट, बहुत आसान तरीके से आप कभी भी ट्राई कीजिए, बहुत आसान है ये पॉकेट बनाना और आपके sweater की सुंदरता को भी बढ़ाता है। पूरा वीडियो देखने के लिए thank you very much.
ये नए बनाने वाले के लिए मैं थोड़ी सी सिलाई भी बता देती हूँ। यहाँ से देखिए, ये ये पॉकेट का बॉर्डर है जो आपको इधर से दिखेगा। मैंने बॉर्डर के एक गांठ ऊपर से लिया, यहाँ धागे बांधे और इससे इधर तो ये sweater की तरह सिलाई होगी, दोनों को पकड़ के इस तरह से। और ये सिलाई करते हुए यहाँ तक आना है और फिर यहाँ से उसी तरह से ये बिल्कुल एक रो में बराबर करते हुए जाना है। ये देखिए, मैं थोड़ा सा एक सिलाई और भी बता दूं आपको। इस साइड की इस तरह से दोनों की पकड़ के होगी, लेकिन उधर फंदे ले लेके होगी। आप इस कोने तक आइए। ये सिलाई पूरी करने के बाद आप यहाँ से सीधे एक लाइन में सिलाई कर दीजिए। उसके लिए आप ये देखिए, मैं एक यहाँ से ले रही हूँ और इसके ऊपर वाला, ये पॉकेट का ऊपर वाला पकड़ के, बिल्कुल बाहर की ओर नहीं दिखाई पड़ेगा और बहुत अच्छा सा पॉकेट। यहाँ भी देखिए, एक मैं ये ले रही हूँ और ये एक। इसी तरह आप यहाँ तक आइए और फिर यहाँ से पूरी, आपको पूरी यहाँ तक की सिलाई करनी है। और सिलाई करने के बाद इधर देख लीजिए, कहीं आपकी सिलाई नजर ना आ रही हो, और आपका पैकेट तैयार हो जाएगा। फिर से देखने के लिए thank you very much.